हलो फ्रेंज वेलकम टो मैं चैनल तनूस पाचपुरोन आज हम बनाएंगे हिमालियन मतन करी इसको बनाने का तरीका बहुत ही अलग है और इसका स्वाध बहुत ही जादा अच्छा आता है तो हिमालियन मतन करी बनाने के लिए मैंने यहां पे लिया है 1kg Lamb Meat आप चाहरे तो Goat Meat भी ले सकते हैं इसको हम अच्छी तरीके से धोकर साफ कर लेंगे यहाँ पर मैंने लिया है प्याज, एक केजी मतन के लिए टोटल चार बड़े साइस के प्याज लियें और इसको इस तरीके से हम स्लाइस स्लाइस कर लेंगे मतन करी में प्याज हमेशा जादा ही डाले, इससे मतन करी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अब मैंने लिया है पांच से छे हरी मिर्च, इसको जस्ट हम चीरा लगा लेंगे बीच से और ये बहुत ही तीखे वाले मिर्च है, बुलेट चिली कहते हैं इसको तो इसलिए मैंने ये पांच से छे ही लियें, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं अब मैंने यहाँ पे लिया है ये तमाटर, तो टोटल डेड़ बड़े साइस के तमाटर मैं इसमें एड़ करूँगी, छोटे हैं तो आप दो से तीन भी डाल सकते हैं, तमाटर को भी हम सिंपली चॉप कर लेंगे मतन करी में प्याज जादा से जादा डालना होता है और टमाटर कम से कम, तो यहाँ पे मैंने सभी चीज़ों को कट कर लिया है, प्याज को इस तरीके से मसलते हुए हम प्लेट पर रख देंगे ताकि इसके जो लेयर से बढ़िया से खुल जाए, और फ्राई करते समय हमें आसानी हूँ, अब मैंने यहाँ पे लिया है एक लेसन का गाट और आप देख सकते हैं लेसन क Jewish class का यहाँ जो हम ने एक जाद कर लेगे और बालना है और पाथ से चे लेसन की खाल, और दो, छो लेसन की खाल, मैं चूची ऑर साबुत दाल देंगे, प्लिया लेसन की थो ले अब हमें करेंगे बहुत इंपोर्टेंट काम मैंने ले लिया है धोकर साफ करके कटोरी रख देंगे बीच में और इसमें हमें एड करना है एक बहुत ही डिफरेंट और जबरदस्त वाला फ्लेवर जिसे की लगेगा कि हमने इसको लकडी के आग में पकाया है तो मैं यहां प गी डाले इसको तुरंथ हमें ढग देना है ताकि यह जो धुआ है बिलकुल बाहर नहीं जाना चाहिए और यह जो होल है आप देख सकते हैं इसको भी मैंने बंद कर दिया है तो इसको अम दस मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देते हैं ताकि यह जो फ्लेवर है तो घर के सारे लोंग बिलकुल फिदा हो जाएंगे आपर और जब भी नेक्स टाइम मतन बनेगा तो आप ही से कहेंगे कि आपी मतन बनाएं कोल आपको बहुत ही आसानी से ऑनलाइन मिल जाएगा एमाजोन पर आप सर्च कर सकते हैं बाबी क्यू कोल या फिर कोई भी प्रे तेल ना यूज़ करें तेल गरम होती हम डाल देंगे इसमें सारे खड़े गरम मसाले दाल चीनी का टुकड़ा एक सूखा लाल मिर्च तीन हरी लाइची दुबड़ी लाइची पांच से छे लॉंग एक छोटा चमच काली मिर्च और एक चक्रफूल साथ में डाल देंगे दो से तीन बीच से कटी हरी मिर्च बाकी का हरी मिर्च हम बाद में डालेंगे और साथ साथ डाल देंगे आदा चोटा चमच जीरा और आदा चोटा चमच सौप इन सभी चीजों को हम कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि बढ़िया सा फ्लेवर जो है तेल में आजाए मसाले हो गए है अब मैं इसमें एड कर दूँगी हमारा मतन तो बनाने का तरीका अलग है क्योंकि इसमें हम पहले मतन को फ्राई करेंगे लगबग पार से 6 मिनट और उसके बाद हम इसमें प्यास डालेंगे तो बनाने का तरीका अलग तो टेस्ट भी अलग बहुत जबरदस बनेगा लगबग हम पहले इसको तीन-चार मिनट फ्राई कर लेंगे बढ़ियासा तारकि यह जो सारे खड़े गरम मसाले इसका फ्लेवर इसमें एड हो जाए और साथ में हमने कोल का फ्लेवर तो एड किया ही है बस एक बार अब इसको ट्राई जरूर करके देख मतन को तीन-चार मिनट फ्राई कर लेने के बाद अब हम इसमें एड करेंगे मसाले तो दो बड़े चमच हम इसमें धनिया का पौडर डाल देंगे साथी हम इसमें डालेंगे दो बड़े चमच काश्मीरी लाल मिर्च बढ़ियासा कलर आएगा लाल-लाल सा तीका अब अपन इसे दो मिनट हम इसको ठोड़ा सा पका लेंगे ताकि फलेवर भी मतन में एड़ हो जाए और मसाले भी अच्छे से भुन जाए दो फलेम पर एक दो मिनट फ्राई कर लेने के बाद अब मैं इसमें एड़ करूँगी प्याज यह देखिए यह हो गए है Fries अब हम इसमें add कर देते हमारा प्यास इसको बनाना बहुत ही आसान है और कोई भी जादा हमने ऐसे खास मसाले नहीं डालें जिसको डालना बहुत ही जंजट है या घर पर नहीं हो सारे मसाले घर पर बहुत ही आसानी से मिलेंगे ही और आप इसको आसानी से बना सकेंगे बस आपको कोल जुगार करना है तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ यह कूट कर रखा हुआ अद्रक और लसन आप चाहे तो अद्रक लसन का पेस्ट बना कर भी डाल सकते हैं और कौन्टिटी मैंने पहली बताईए साथ साथ हम यह पाथ से छे लसन की कलिया साबूत वाली डाल देंगे आप चाहे तो इसकी जगे में एक साबूत लसन का गाट इसमें डाल सकते हैं पर मैंने चील कर लसन की कलिया एट किये सबी चीजों का अची तरीके से एक बार मिक्स कर देंगे और इसमें हम साथी में एड़ कर देंगे स्वाद अनुसार नमक नमक दाल देंगे तो प्याज और मतन जो है बहुत ही अच्छी तरीके से पक भी जाएगा जल्दी से और साथ साथ नमक जो है मतन के अंदर तक पूरी तरीके से अबज़ोब हो सकेगा तो गड़िया से कर लेते हैं मिक्स अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और इसको हमें पकाना है आदे घंटे तक जितने जादा देर तक आप मतन को पकाएंगे फ्राई करेंगे इसका स्वाद उतना ही अच्छा हैगा आदे घंटे पकाएंगे लेकिन हर पांच मिनट में इसको खोल कर हमें चला लेना है ताकि मतन नीचे से जले नहीं तो पांच मिनट के बाद मैं इसको खोल कर इस तरीके से चला रही हूं वापस से हम पांच मिनट के लिए धक देंगे फिर पांच मिनट के बाद इसको वापस से आके चलाएंगे तो टोटल मतन को पक इसे ठाइस का टॉमाटा डीत घटा-टॉमााटा कम से कम डाले मतन कषे में जादा नहीं डालना वरना टेस्ट इसका बढ़ जाता है तो अच्छी तरीके से वापस से और 15 मिनिट हो गए यानि की टोटल मतन जो है आदे घंटे तक पग गया है आप देख सकते हैं इसका कलर इसका टिक्षर सारा चेंज हो गया है इसको एक बार हम बढ़िया से और मिक्स कर लेते हैं उसके बाद हम इसमें एड़ कर देंगे पानी तो जितनी ग्रेवी चाहिए उ आपसे मिक्स तो यह हो गया है मिक्स बहुत ही अच्छी सी खुश्बू आ रही है ऐसा लग रहा है अभी खालू निकाल के लेगिन अभी पका नहीं है पूरी तरीके से थोड़ा और पकना बागी है थोड़ा सा कटा हुआ हरा धन्या डाल देंगे और इसमें हम डाल देंग तो थोड़ा सा पानी और डाल देंगे आदा घंटा मतन को मैंने पका लिया है मतन के उपर डिपेंड करता है कि आपने लैम मेट लिया है गोट मेट लिया है चोटा बकरा था या बड़ा बकरा था उसके अकॉडिंग मतन का टाइम डिपेंड करता है पकने के लिए और साथ फूकर पर भी तो आदा घंटा के बाद मैं इसमें जब सीटी लगाऊंगी तो मुझे तीन सीटी की ज़रुवत पड़ेगी आप इस चीज को अपने इसाब से अज़स्ट कर ले टोटल हमें इसको आदे घंटे फ्राई करना उसके बाद हमें इसमें सीटी लगानी है तो सीट आप अपने साब से अज़स्ट कर ले कम जादा हो सकती है लेकिन मटन पूरी तरीके से पकना चाहिए तो इसको कर लिया है मैंने बढ़िया से मिक्स अब हम इसका धकन लगाएंगे तीन सीटी आने तक पकाएंगे तीसरी सीटी के बाद गैस की फ्लेम को बंद करके सारा प् जाएंगे उसके बाद हम उसको खोल लेंगे और यह हमारी हेमालयन मटन करी बनकर तयार ट्रस्मी दोस्तों ऐसा आप जबर्दस खतरनाख वाली खुश्बू आते हैंगे उसको बनाते समय कि पडोसी क्या उसके पडोसी क्या उसके पडोसी भी घर पे आके पूछेंगे कि क क्या बन रहा है तो यह हो गई है हमारी मटन करी तयार कलर देखकर टेक्शर देखकर ही पटा चल रहा है तो चलिए मैं इसको दिखाती हूँ कितने बढ़िया तरीके से यह पक चुका है कलर टेक्शर देखकि आपको खाने का मन तो जरूर करेगा तो नेक्स संडे आप इस राशीवी को जरूर ट्राई करे बढ़िया से यह पक गया है चलिए इसको सर्फ कर लेतें गर्मा गर्म आप इसको सर्फ कर सकते हैं रोटी पराथा नान पूरी जीरा राइस किसी के साथ भी तो ये देखिए अच्छी दरीगे से पका हुआ है तो इसको हम कर लेते हैं गर्मा गर्म सर्फ इस ठंडे ठंडे मौसम में गर्मा गर्म तीकी तीकी वाली इस हिमाले इन मटन करी को जरूर ट्राइ करें दोस्तों इतनी ज़ादा पसंद आएगी कि आप मुझे जरूर बोलोगे और मुझे कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूले इसको ट्राइ करने के बाद कमेंट जरूर करें रेसिपी अच्छी लगी हो तो थमसब दे और साथ ये अपने दोस्तों के साथ भी इसको जरूर शेयर करें और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स वर वाचिंग